वित्त वर्ष 2020-21 के दौरान Reliance इंडस्ट्रीज की प्रॉफिट में 35 फीसदी का इजाफा हुआ है, यानी कंपनी ने महामारी के दौरान तिरपन हजार सात सौ उनतालीस करोड़ रुपए की कमाई की है। ये वो रकम है जो कंपनी के Tax चुकाने के बाद बचे हैं। एक 1980-1990 का दौर था जब कंपनी को अपनी कमाई पर कोई Tax नहीं देना पड़ता था, लेकिन अब कंपनी Tax कम चुका रही है। हिंदू बिजनेस लाइन की एक रिपोर्ट के मुताबिक वित्त वर्ष 2020-21 के दौरान कंपनी का प्री Tax प्रॉफिट पचपन हजार चार सौ इकसठ करोड़ रुपए रहा, जिसमें कंपनी ने 1,722 करोड़ रुपए Tax के तौर पर अदा किए हैं, जबकि साल 2020 के दौरान Reliance ने 13,726 करोड़ रुपए Tax के तौर पर दिए थे, जिसमें अब सत्तासी दशमलव पाँच फीसदी की कमी कर दी गई है। अगर देखा जाए तो कंपनी का इफेक्टिव Tax रेट तीन दशमलव एक फीसदी है, जबकि कंपनी का वित्त वर्ष 2020 में ईटीआर पच्चीस दशमलव छह एक फीसदी रहा था। इफेक्टिव Tax रेट किसी कंपनी का Tax एक्सपेंस है जो Tax से पहले कंपनी के कुल प्रॉफिट से निकाला जाता है। कंपनी ने अपना Tax लायबिलिटी तीन वजह से कम किया है। इसमें एमटी क्रेडिट का चौदह हजार आठ सौ बयासी करोड़ रुपए का नेट अलाउंस, आठ हजार पाँच सौ सत्रह करोड़ का इंक्रीमेंटल डिफर्ड Tax एसेट्स और चार हजार दो सौ इकसठ करोड़ रुपए का नुकसान शामिल है। रिपोर्ट के मुताबिक कंपनी के Tax कम चुकाने की यही तीन प्रमुख वजह रहीं। इस पर कंपनी का कहना है कि वित्त वर्ष 2021-22 में कंपनी का Tax रेट कम इसलिए है क्योंकि Tax रिजाइम्स के मामले में अकाउंट नीचे आया है। व्यवसाय के नियोजित पुनर्गठन और पिछले एमएटी क्रेडिट का इस्तेमाल भी Tax कम देने की एक वजह है। Reliance की ईटीआर में कम से कम वित्त वर्ष 2017 से कमी देखी जा रही है। कंपनी ने Tax कम करने के लिए अपना नुकसान गैर Tax सब्सिडरीज और अतिरिक्त अलाउंस का इस्तेमाल किया है। सबसे ज्यादा मुनाफे वाली कंपनी होने के बावजूद साल 1971 से 1996 तक कंपनी ने एक पैसा भी Tax नहीं दिया। इफेक्टिव Tax रेट के मामले में Reliance सबसे नीचे रही। मसलन वित्त वर्ष 2021 के दौरान आईओसी या इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड का ईटीआर उनतीस दशमलव दो तीन फीसदी रहा और डीमार्ट का पच्चीस दशमलव आठ नौ फीसदी। इसी दौरान Reliance का इफेक्टिव Tax रेट महज तीन दशमलव एक फीसदी रहा। कभी-कभी कंपनियों का लेन देन बढ़ने से Tax अलाउंस बढ़ता है, जिससे उनके Tax दे में कमी आती है। इसी तरह आईओसी ने भी साल 2017 और 2021 के दौरान किया था। इनके अलावा बीपीसीएल ने वित्त वर्ष 2020 और ओएनजीसी ने भी वित्त वर्ष 2017 के दौरान किया था। गौरतलब है कि भारत में कॉरपोरेट Tax के तीन स्लैब हैं। इनमें अगर किसी कंपनी का टर्नओवर 250 करोड़ रुपए तक का है तो कंपनी को 25 फीसदी Tax चुकाना होगा। इसी तरह 250 करोड़ से ज्यादा टर्नओवर वाली कंपनियों के लिए 30 फीसदी Tax देना अनिवार्य है, जबकि विदेशी कंपनियों के लिए Tax 40 फीसदी है। Bureau report, Go News.